ठंडी का मौसम चल रहा था। जंगल के सारे ही पक्षी इतनी ठंड से काफ़ी ज़्यादा ही परेशान थे। जंगल में हर तरफ़ बर्फबारी हो रही थी और हर तरफ़ सिर्फ़ बर्फ़ ही बर्फ़ थी।
पक्षियों, इस बार तो बहुत ज्यादा ही ठंड पड़ गई है। मुझे तो ये सर्दी बर्दाश्त ही नहीं हो रही और रानी तो मेरे पीछे ही पड़ी हुई है कि मैं नहा लूं। अब भला आखिर इतनी ठंडी में मैं ठंडे पानी से कैसे नहाऊंगा? हाँ कालू कौवे, ये बात तो तुम एकदम ठीक कह रहे हो। मैंने भी दस दिनों से नहीं नहाया है। हाँ पक्षियों, आप सब ठीक कह रहे हो, परंतु हमें नहाना तो पड़ेगा ही, वरना गंदगी के कारण हम बीमार भी हो सकते हैं। परंतु मीनू चिड़िया, मुझे तो लगता है कि मैं गंदगी के कारण नहीं बल्कि ठंडे पानी से नहाकर बीमार हो जाऊंगी। हाँ मीनू चिड़िया, मैंने तो ये सोच लिया है कि जब तक ठंडी का मौसम नहीं चला जाता मैं तब तक नहीं नहाऊंगा।
अगली सुबह हो जाती है। मीनू चिड़िया अपने बेटे मानो चिड़े को नहाने का कह रही होती है।
नहीं मामा, मुझे नहीं नहाना ठंडे पानी से। हमारे जंगल के टॉयलेट में नहर का ठंडा पानी आता है और वे बहुत ज्यादा ही ठंडा होता है, इसीलिए मैं नहीं नहाऊंगा। अरे ऐसे कैसे मानो चिड़े, जल्दी चलो नहाने, वरना मैं बहुत डांटूंगी तुम्हें।
फिर मीनू चिड़िया जबरदस्ती मानो चिड़े को ठंडे पानी से नहलाने के लिए ले जाती है।
अरे भाई, यहाँ तो काफी लंबी लाइन है। लगता है सभी पक्षी अपने अपने बच्चों को नहलाने आए हैं।
इस तरह सभी पक्षियों के बच्चे ठंडे पानी से नहा रहे होते हैं।
रानी, मुझे तुम पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है। जब मैंने तुम्हें मना किया था कि जब तक के ठंडी का मौसम नहीं चला जाता मैं और राजू कौवा नहीं नहाएंगे, तो फिर तुमने मेरे राजू कौवे को क्यों नहलाया? देखो देखो, इसे कितना ज्यादा तेज बुखार चढ़ गया है। अरे कालू जी, मुझे क्या पता था कि राजू कौवा बीमार हो जाएगा। मैंने तो बस सब पक्षियों के कहने पर नहलाया। बस रानी, तुम्हें जितना नहाना है जाकर नहाओ, परंतु आइंदा मुझे और मेरे राजू कौवे को नहलाने की कोशिश मत करना।
राजू कौवे की तरह मानो चिड़ा भी काफी ज्यादा बीमार हो जाता है।
हाय रे उल्लू बेची, मुझे क्या पता था कि मानो चिड़ा और बाकी सब पक्षी बीमार हो जाएंगे। अब आखिर नहाएंगे नहीं तो फिर हम क्या करेंगे? बस मीनू चिड़िया, अब से हम सब पक्षियों ने फैसला कर लिया है कि जब तक ठंडी का मौसम नहीं जाएगा हम में से कोई पक्षी नहीं नहाएगा।
अरे पक्षियों, इस तरह तो तुम सब बहुत ज्यादा गंदे हो जाओगे और गंदे रहने से तरह तरह की बीमारियां फैलती हैं।
तो फिर आप ही बताओ उल्लू जी, हम ऐसा क्या करें अब?
पक्षियों, अगर तुम सब पक्षी पतीली में पानी गर्म कर कर नहाओ तो इस तरह तुम सब आराम से नहा भी लोगे और तुम में से कोई भी बीमार भी नहीं होगा। अरे हाँ उल्लू बेची, ये उपाय तो बहुत बढ़िया है। हम सब पक्षी आग जलाकर एक बड़े से पतीले में पानी गर्म कर लेते हैं और एक एक करके सब पक्षी उस गर्म पानी से नहाएंगे फिर।
हाँ मीनू चिड़िया, ये ठीक रहेगा। अब तो हम सब पक्षी खूब मजे से नहाएंगे। फिर थोड़ी देर के बाद सब पक्षी लकड़ियों में आग लगा देते हैं और एक बड़े से पतीली में पानी गर्म करने लगते हैं।
पक्षियों, पानी गर्म हो गया है, अब पहले कौन नहाएगा? मीनू चिड़िया, पहले मैं नहाऊंगा, मैंने पूरे बारह दिन से नहीं नहाया है। नहीं नहीं मीनू चिड़िया, मैं नहाऊंगी, मैंने भी पूरे बारह दिन से नहीं नहाया है। देखो बुलबुल, पहले मैंने बोला है, इसीलिए पहले मैं नहाऊंगा। बुलबुल बहन, कालू कौवे को पहले नहाने दें, इससे क्या होता है, नहाना तो आखिर सबने ही है ना। ठीक है भाई कालू कौवे, पहले तुम नहा लो जाकर।
थोड़ी देर के बाद कालू कौवा टॉयलेट से नहाकर आता है, लेकिन अब पतीली का सारा पानी खत्म हो चुका था।
वाह वाह पक्षियों, आज इतने दिनों के बाद नहाकर तो मजा ही आ गया। ठंडी के मौसम में गर्म पानी से नहाने का क्या मजा आता है।
कालू कौवे, तुमने मजे के चक्कर में सारा पानी ही खत्म कर दिया है। अब हम सब पक्षियों को दोबारा से पानी गर्म करना पड़ेगा।
अरे चलो कोई बात नहीं भाई, हम दोबारा से पानी गर्म कर लेते हैं।
फिर क्या था, सब पक्षी दोबारा से उस पतीली में पानी गर्म करने लगते हैं। अगली सुबह हो जाती है। कालू कौवा और रानी कौवी बातें कर रहे होते हैं।
कालू जी, आपको नहाने के लिए बहुत सारा पानी चाहिए होता है। अब क्या पूरा दिन मैं पानी ही गर्म करती रहूंगी, मुझे और भी काम होते हैं। हाँ तो रानी, क्या हो गया, गर्म पानी से नहाने में तो बहुत ज्यादा ही मजा आता है। बस कालू जी बस, मुझसे इतनी मेहनत नहीं होती। अगर तुम्हें नहाना है तो बाल्टी को नहर के पास लेकर जाओ और बाल्टी भरकर पानी लेकर आओ। उसके बाद पानी को पतीली में गर्म करो और फिर उसके बाद नहाओ। हाँ हाँ ठीक है रानी कौवी, सारा काम मैं खुद कर लूंगा। वैसे भी तुम मेरा कौन सा काम करती हो।
अब ठंडे पानी की समस्या दूर हो गई थी तो सब पक्षी इतनी कठिन मेहनत करने से परेशान थे।
इसी कारण मीनू चिड़िया भी बहुत ज़्यादा ही परेशान होती है और वे कहती है,
पतीली में पानी गर्म करना तो बहुत ही मुश्किल काम है। पहले जाकर नहर से पानी लेकर आओ, उसके बाद पतीली में डालकर गर्म करो। ये तो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है हम पक्षियों के लिए। हमें कुछ और सोचना पड़ेगा और ये बहुत ज्यादा ही खतरनाक है, क्योंकि अगर किसी पक्षी का बच्चा गर्म पानी में गिर गया तो क्या होगा फिर? नहीं भाई नहीं, ये काम हम सब पक्षियों के लिए बहुत ज्यादा ही रिस्की है। मुझे सब पक्षियों को फौरन मना करना होगा।
अगले दिन रंगीन पक्षी मीनू चिड़िया के पास आता है और कहता है,
अरे भाई क्या हुआ रंगीन पक्षी, तुम इतने ज्यादा परेशान क्यों लग रहे हो? मीनू चिड़िया, बुलबुल बहन अपने घर में पानी गर्म कर रही थी, लेकिन बुलबुल का शरारती बच्चा गर्म पानी में गिर गया और वे बुरी तरह से जल गया है। मैंने तो सोच लिया है, मैं अपने घर में अब से गर्म पानी नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे भी छोटे-छोटे बच्चे हैं। अगर कोई भी जल गया तो मेरा क्या होगा फिर? जिस बात का डर था वही हुआ। बेचारी बुलबुल बहन का बच्चा कितनी ज्यादा तकलीफ में होगा। मीनू चिड़िया, इस समस्या की वजह से तो सब पक्षी बहुत ज्यादा ही परेशान हैं और अभी थोड़ी देर में कालू कौवा सब पक्षियों को लेकर तुम्हारे घर में आता ही होगा इस समस्या का कोई हल ढूंढने के लिए। हम्म, रंगीन पक्षी तुम ठीक कह रहे हो। अब हम सब पक्षियों को इस समस्या का कोई अच्छा हल ढूंढना ही होगा।
थोड़ी ही देर के बाद कालू कौवा सब पक्षियों को लेकर मीनू चिड़िया के घर में आ जाता है।
मीनू चिड़िया, इस तरह पतीली में पानी गर्म करने का उपाय तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। अब हमें कुछ और सोचना होगा। हाँ हाँ मीनू चिड़िया, अब तो मैं कभी भी गर्म पानी नहीं करूँगा। इससे अच्छा है कि मैं नहाऊं ही नहीं। पक्षियों, ना नहाना और गंदे रहना, ये इस समस्या का कोई हल तो नहीं। मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया उपाय है, परंतु थोड़ा मुश्किल है। अरे बताओ तो मीनू चिड़िया, क्या उपाय है वो? देखो पक्षियों, दूसरे जंगल में पक्षियों ने अपने टॉयलेट में पानी गर्म करने का गीजर लगाया हुआ है, जिससे पानी खुद ब खुद गर्म होता है और इस तरह पक्षियों को किसी तरह का भी कोई नुकसान नहीं होता है। मैं सोच रही हूँ कि हम भी अपने टॉयलेट में वैसा ही गीजर लगवा लेते हैं। हाँ मीनू चिड़िया, ये ठीक रहेगा। चलो चलो पक्षियों, सब अपने अपने घरों से थोड़े-थोड़े पैसे ले आते हैं, फिर हम सारे पैसे जमा कर कर एक अच्छा सा गीजर खरीद लेंगे।
थोड़ी देर के बाद सारे पक्षी अपने अपने पैसे मीनू चिड़िया के पास जमा करवा देते हैं।
चलो पक्षियों, मैं किसी अच्छी दुकान से पानी गर्म करने का गीजर खरीद कर लेकर आती हूँ।
कुछ ही देर के बाद एक पक्षी आकर पक्षियों के टॉयलेट में गीजर लगा देता है।
जाओ जाओ पक्षियों, जिसको नहाना है नहा लो जाकर टॉयलेट में, क्योंकि अब टॉयलेट में गर्म पानी आ रहा है।
फिर एक एक करके पक्षी उस टॉयलेट के गर्म पानी से नहा रहा होता है और अब उन पक्षियों को किसी भी तरह का कोई खतरा भी नहीं होता। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, बल्कि मुश्किल का सामना करना चाहिए। अगर आप सबको ये कहानी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक जंगल में एक कालू कौवा और इसका परिवार रहता था। एक दिन की बात है, एक दिन रानी कौवी कालू कौवे से कहती है,
कालू जी मेरी बात सुनो, बहुत बुरी खबर है, जल्दी मेरी बात सुनो। अरे रानी क्या हो गया भाई, कोई अच्छी खबर भी सुना दिया करो, हर समय तुम कोई ना कोई बुरी खबर ही सुनाती रहती हो। कालू जी, राजू कौवा बाहर खेल रहा था कि अचानक वहाँ पर बाजू चील आ गई और हमारे बेटे को पकड़ कर ले गई। अब ना जाने वे दुष्ट चील हमारे राजू कौवे के साथ क्या करेगी। तुम जल्दी करो और बाजू चील के घोंसले में जाओ और हमारे राजू कौवे को उस दुष्ट चील से बचा कर ले आओ, कहीं ऐसा ना हो कि वे बाजू चील हमारे राजू कौवे को मारकर खा ले। चलो भाई, तुम अभी भी बैठे मेरी बातें सुन रहे हो, जल्दी चलो, हम दोनों जाते हैं, चलो भाई। अरे अब इस खूनखार चील से मैं अपने राजू कौवे को कैसे बचाऊंगा? रानी तुम यहीं रुको, मैं जाता हूँ और बाजू चील से बात करता हूँ कि वे हमारे बेटे को कोई भी नुकसान ना पहुँचाए।
ये कहकर कालू कौवा फौरन बाजू चील के पास चला जाता है।
बाजू चील रुक जाओ, मेरे राजू कौवे को मत खाओ, मेरा एक ही इकलौता बेटा है ये। कालू कौवे, मेरा नाम बाजू चील है और मैं अपना शिकार ऐसे ही नहीं छोड़ देती हूँ। तुम यहाँ से चले जाओ, वरना तुम्हारे राजू कौवे के साथ तुम्हें भी मारकर खा जाऊंगी। बाजू चील, मैं तुम्हें दो दो स्वादिष्ट चिड़िया के बच्चे लाकर दे दूंगा, तुम इन्हें खा लेना, लेकिन बस मेरे राजू कौवे को छोड़ दो तुम।
दो दो चिड़िया के बच्चों का सुनकर तो बाजू चील के मुंह में पानी आ जाता है और वे कालू कौवे से कहती है,
ठीक है कौवे, तुम जल्दी जाओ और जाके दो चिड़िया के बच्चों को लेकर आओ, तभी मैं तुम्हारे राजू कौवे को आजाद करूंगी।
फिर कालू कौवा फौरन चिड़िया के दो बच्चों को ढूंढने के लिए निकल जाता है।
मैंने बाजू चील को बोल तो दिया कि दो दो चिड़िया के बच्चे लाकर दूंगा, परंतु वो दो दो चिड़िया के बच्चे मैं कहाँ से लाकर दूंगा?
तभी कालू कौवे की नजर सामने ही मीनू चिड़िया के दो छोटे-छोटे मासूम बच्चों पर पड़ती है।
अरे वाह भाई, ये तो मीनू चिड़िया के बच्चे हैं और ये अभी बहुत छोटे हैं, ना तो ये उड़ सकते हैं और ना ही ये ज्यादा आवाजें कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि इस समय मीनू चिड़िया भी अपने घोंसले में नहीं है, किसी को भी पता नहीं चलेगा। मैं जल्दी से जाता हूँ और इन दोनों बच्चों को चील बहन के पास ले जाता हूँ।
फिर कालू कौवा फौरन मीनू चिड़िया के घोंसले में आता है और मानो चिड़े और सोनू चिड़िया को अपनी पीठ पर बिठाकर चील के पास ले जाता है। ये सब कुछ एक दूसरे पेड़ पर बैठा तोता भी देख रहा होता है और वे कहता है,
ये कालू कौवा मीनू चिड़िया के दोनों बच्चों को अपने साथ कहाँ ले गया? मीनू चिड़िया तो अभी थोड़ी देर पहले ही भोजन ढूंढने के लिए गई है। जरूर कोई तो बात है। मैं फौरन मीनू चिड़िया के पास जाता हूँ और मीनू चिड़िया को ये बात बताता हूँ।
ये कहकर तोता फौरन मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया, मीनू चिड़िया मेरी बात सुनो। मानो चिड़े और सोनू चिड़िया को कालू कौवा अपनी पीठ पर बिठाकर कहीं ले गया है। जरूर कालू कौवा तुम्हारे दोनों बच्चों को लेकर चील के पास गया होगा।
हाय रे, मैंने इस कालू कौवे का क्या बिगाड़ा है जो ये हर समय मेरे ही पीछे पड़ा रहता है। अब मैं क्या करूं? अगर वे कालू कौवा मेरे बच्चों को चील के पास लेकर गया है तो वे चील तो मेरे बच्चों को नहीं छोड़ेगी। तोते, मैं जा रही हूँ। यकीनन कालू कौवा मेरे बच्चों को लेकर बाजू चील के पास ही गया होगा, क्योंकि वे बाजू चील ही हमारे जंगल के पीछे पड़ी रहती है।
मीनू चिड़िया, अगर तुम अकेले जाओगी तो वे चील तुम्हारे बच्चों के साथ तुम्हें भी मारकर खा जाएगी।
तोते, मैं किसी बाजू चील से नहीं डरती हूँ और मुझे अभी अपने मासूम बच्चों की जान बचानी है। मैं जा रही हूँ।
फिर मीनू चिड़िया इस बाजू चील के घोंसले की तरफ चली जाती है।
कौवे, तुमने तो मेरा दिल ही खुश कर दिया है ये नन्हे नन्हे चिड़िया के बच्चे लाकर। अब बस मैं इन चिड़िया के बच्चों को खाने ही वाली हूँ। बाजू चील, तुम जल्दी से इन नन्हे पक्षियों को खा लो और मुझे और मेरे राजू कौवे की जान छोड़ दो।
बाजू चील इन दोनों नन्हे पक्षियों को खाने ही जा रही होती है कि वहां पर मीनू चिड़िया आ जाती है।
बाजू चील, मैं तुमसे नहीं डरती हूँ, बल्कि मैं तुम्हें और कालू कौवे को सबक सिखाने के लिए आई हूँ। अरे, एक छोटी चिड़िया अब बाजू चील को सबक सिखाएगी। <laughs> बाजू चील, अगर तुमने अभी के अभी मानो चिड़े और सोनू चिड़िया को मुझे वापस ना लौटाया तो मैं तुम्हारे इस घोंसले को तोड़ दूंगी और कालू कौवे, मैं तुम्हारे राजू कौवे को भी मार डालूंगी।
मीनू चिड़िया, तुम बस भी करो, तुम गुस्से में क्या कुछ बोल रही हो? तुम जानती हो ना कि अगर तुम बाजू चील के करीब भी आई तो बाजू चील तुम्हें भी मारकर खा जाएगी।
ऐसा कभी नहीं होगा कालू कौवे।
ये कहकर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है। थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया एक जलती हुई लकड़ी लेकर बाजू चील के पास आती है और बाजू चील से कहती है,
बाजू चील, तुम मेरे दोनों बच्चों को छोड़ दो, वरना मैं इस पेड़ में आग लगा दूंगी और तुम इस आग में जलकर मर जाओगी।
मीनू चिड़िया, अगर तुम इस पेड़ में आग लगा दोगी तो तुम्हारे बच्चे और तुम भी जलकर मर जाओगी।
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कालू कौवे, वैसे भी अगर मैंने ऐसा ना किया तो बाजू चील तो मेरे दोनों बच्चों को खा ही जाएगी ना। इससे बेहतर तो यही है कि मैं इस पेड़ में आग लगा देती हूँ और मैं भी आग में जलकर मर जाती हूँ।
बाजू चील, तुम इस मीनू चिड़िया की बातों पर यकीन मत करो, ये मीनू चिड़िया झूठ कह रही है, ये कभी भी इस पेड़ में आग नहीं लगाएगी।
बस कालू कौवे का इतना कहना ही था, मीनू चिड़िया फौरन उस पेड़ में आग लगा देती है। आग आहिस्ता आहिस्ता नीचे से ऊपर बढ़ती हुई आ रही थी। बाजू चील को तो आग से बहुत ज़्यादा ही डर लगता था, इसीलिए बाजू चील फौरन वहां से भाग जाती है। और कालू कौवा भी आग से डरकर ऐसे भागता है कि उसे ये भी याद नहीं रहता कि उस पेड़ पर उसका बेटा राजू कौवा भी है।
आग आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती ही जा रही है। मुझे जल्दी से मानो चिड़े और सोनू चिड़िया को यहाँ से बचा कर ले जाना होगा, परंतु ये कालू कौवे का बेटा राजू कौवा कितना मासूम है। मैं इस मासूम बच्चे को यहाँ पर छोड़कर नहीं जा सकती हूँ। मुझे इन तीनों की जान बचाकर यहाँ से ले जाना होगा, परंतु मैं इन तीनों को एक साथ अपनी पीठ पर बिठाकर कैसे लेकर जाऊंगी?
मीनू चिड़िया कुछ सोच रही होती है कि मीनू चिड़िया को सामने एक टोकरी पड़ी हुई दिखती है। मीनू चिड़िया फौरन उस टोकरी के पास जाती है। फिर मीनू चिड़िया उस टोकरी में तीनों बच्चों को बिठाकर वहां से ले जाती है।
शुक्र है तीनों मासूम पक्षियों की जान बच गई, वरना वे बाजू चील तो मेरे दोनों बच्चों को मारकर खा ही जाती।
मीनू चिड़िया, अब तुम जब भी भोजन जमा करने के लिए जाना तो मुझे बता देना, मैं तुम्हारे बच्चों का अच्छे से ख्याल रखूंगा। इनको अकेले छोड़कर तुम अब से कभी भी मत जाना।
तोते, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। चलो भाई, मैं जल्दी से राजू कौवे को लेकर कालू कौवे के पास चली जाती हूँ। रानी कौवी तो बहुत ज्यादा रो रही होगी।
मीनू चिड़िया, वैसे तुम्हें मानना पड़ेगा, कालू कौवा तुम्हारे दोनों बच्चों की बलि चढ़ा रहा था, फिर भी तुमने कालू कौवे के बेटे की जान बचाई।
मैं उस कालू कौवे की तरह नहीं हूँ कि मैं इस मासूम कौवे को उस जलती हुई आग में छोड़ आती।
दूसरी तरफ जब कालू कौवा अपने घोंसले में आता है तो उसे याद आता है कि राजू कौवे को तो वे उस जलती हुई आग में छोड़कर आ गया है।
कालू जी, तुम तो राजू कौवे को लेने के लिए गए थे ना? कहाँ है मेरा राजू, कहाँ है?
फिर कालू कौवा रानी कौवी को सारी बात बताता है कि कालू कौवा राजू कौवे को उस जलती हुई आग में छोड़कर आ गया है।
कालू जी, ये तुमने क्या कर दिया? तुम हमारे राजू कौवे को उस जलते हुए पेड़ पर कैसे छोड़कर आ सकते हो? रानी, मैं बहुत ज्यादा डर गया था, इसी कारण मैं राजू कौवे को वहाँ से ले जाना भी भूल गया हूँ। अब तक तो मेरा राजू कौवा उस आग में जलकर मर भी गया होगा। कालू जी, बस बहुत हो गया, आज से मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी, मैं जा रही हूँ अपने मायके। नहीं नहीं रानी, अब तो राजू कौवा भी नहीं रहा, और अगर तुम भी मुझे छोड़कर चली गई तो मैं किसके साथ रहूंगा? तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओ।
बस कालू कौवा और रानी कौवी ऐसे बातें कर रहे होते हैं कि वहां पर मीनू चिड़िया राजू कौवे को लेकर आ जाती है।
कालू कौवे, तुम खुदगर्ज हो सकते हो, लेकिन मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ। मैंने अपने बच्चों के साथ तुम्हारे राजू कौवे की भी जान बचा ली है।
राजू कौवे को देखकर रानी कौवी और कालू कौवा तो बहुत ज्यादा ही खुश हो जाते हैं।
मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो, मैं अपने बच्चे को बचाने के चक्कर में तुम्हारे दोनों बच्चों की बलि चढ़ा रहा था।
बस करो कालू कौवे, तुम हर बार कोई ना कोई गलती करके बाद में मुझसे माफी मांगते हो, लेकिन इस बार मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी और आज के बाद ना ही तुमसे कभी बात करूंगी।
ये कहकर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी स्वार्थी नहीं होना चाहिए।